सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार। स्वागत है आपका Saral Sanskrit Sugam Sanskrit में और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। आज से हम वैदिक सूक्तों का अध्ययन प्रारंभ करने जा रहे हैं। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले अग्नि सूक्त के विषय में अध्ययन करेंगे। देखिए, सूक्तों से संबंधित दो तीन प्रकार के प्रश्न परीक्षा में आते हैं। या तो देवताओं के विशेषण पूछे जाते हैं कि निम्न विशेषण का संबंध कौन से देवता से है या इस नाम से किसे पुकारा गया है। दूसरा, वैदिक देवताओं के ऋषियों से संबंधित प्रश्न भी परीक्षा में पूछे जाते हैं और सूक्तों के संबंध में भी प्रश्न कई बार पूछ लिया जाता है कि ऋग्वेद के कौन से मंडल का कौन सा सूक्त अग्नि सूक्त के नाम से विख्यात है या विष्णु सूक्त के नाम से विख्यात है। तो सूक्त का जो अध्ययन है वो आपको भली भांति करना है, ध्यानपूर्वक करना है। तो आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए, अंत तक देखिए, क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से ही अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है। तो अग्नि सूक्त ऋग्वेद के प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त है। सूक्त क्या है? तो देखिए, देवताओं की स्तुति ऋग्वेद के अंतर्गत की गई है। तो ऋग्वेद का प्रारंभ जहां से होता है वहां पर सबसे पहले agni devta की स्तुति की गई है। और महत्व की दृष्टि से agni devta का ऋग्वैदिक देवताओं में दूसरा स्थान है, सेकंड स्थान है, क्योंकि इन पर 200 सूक्त ऋग्वेद के अंतर्गत लिखे गए हैं। प्रथम स्थान इंद्र का है जिन पर 250 सूक्त प्राप्त होते हैं। तो अग्नि प्रमुख पृथ्वी स्थानीय देवता हैं जो पृथ्वी में रहते हैं। इसका जो वेद है, जिस वेद से संबंधित है, वो है ऋग्वेद। प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त है। इसके ऋषि, ऋषि क्या है? तो वेदों के दृष्टा के रूप में ऋषियों को स्वीकार किया गया है, रचयिता के रूप में ऋषि यहाँ पर नहीं है, ये वेदों के मंत्र दृष्टा के रूप में है। तो अग्नि सूक्त का जो ऋषि है वो है मधुछंदा। विश्वामित्र के पुत्र जिनको वैश्वामित्र कहा गया है वो मधुछंदा इस सूक्त के ऋषि हैं। तो ऋषि को आप भली भांति याद रखिए। देवता इसकी अग्नि ही है, जैसा कि आपको नाम से ही स्पष्ट हो रहा है। और इसमें जो छंद है वो है गायत्री छंद। गायत्री छंद एक वैदिक छंद है जिसमें तीन पाद होते हैं और एक पाद के अंतर्गत आठ वर्ण होते हैं और तीन पादों में कुल चौबीस वर्ण गायत्री छंद में पाए जाते हैं। तो इसके अंतर्गत पूरे अग्नि सूक्त में, ये जो प्रथम मंडल का प्रथम सूक्त है, इस वाले अग्नि सूक्त में नौ सूक्त हैं, नौ मंत्र हैं जो अग्नि देवता को संबोधित करके लिखे गए हैं। अग्नि देवता की स्तुति है। तो यहाँ पर आपको मैं मंत्रशः अध्ययन कराऊंगी इस वीडियो में, जिससे आप एक एक मंत्र को अच्छे से देख पाएं, क्योंकि यहाँ पर आपका विशेषतः अग्नि सूक्त बताया गया है तो उससे गहराई से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो प्रारंभ करते हैं। पहला मंत्र है अग्निमीडे पुरोहितम यज्ञस्य देवम ऋत्विजम होतारम रत्नधातमम।
अब इसमें ये कहते हैं पुरोहितम, ये है अग्नि का विशेषण। यज्ञस्य देवम, ये भी अग्नि का विशेषण है। ऋत्विजम, होतारम और रत्नधातमम, ये पांच विशेषण, एक दो तीन चार पांच, पांच विशेषण अग्नि के बताए गए हैं। और कहा गया है कि पुरोहित, जो कि पुरोहित हैं, जिनको पुरोहित कहा जाता है, जो यज्ञस्य देवम, जो यज्ञ के देव हैं, ऋत्विज हैं। ऋत्विज क्या है? जो यजमान है उनको ऋत्विक कहा जाता है। तो जो ऋत्विक हैं, होतारम जो होता है और रत्न धातमम रत्नों को धारण करने वाले हैं, ऐसे अग्निम, ऐसे अग्निदेव की ईडे मैं स्तुति करता हूँ। इसमें अग्नि की स्तुति की गई है और उसकी विशेषताओं को बताया गया है कि वो देव यज्ञ के पुरोहित होते हैं, देव होते हैं, ऋत्विज, होतारम और रत्नधातमम। इन विशेषणों को आप ध्यान रखिए क्योंकि इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है। दूसरा मंत्र है अग्नि पूर्वे भी ऋषि भी ईड्यो नूतनैरुत स देवाम एह वक्षति। देखिए, अग्नि जो देव हैं, हम जब यज्ञ की आहुति देते हैं अग्नि के अंदर देते हैं, तो अग्नि ही उस हविष्यन्य को, जिस अन्न को हम हवि कर रहे हैं, जिस अन्न की हवि दे रहे हैं, स्वाहा से जिसको अग्नि में देते हैं, वो ही उस अन्न को दूसरे देवताओं तक ले जाने वाले हैं। तो ऐसे अग्निदेव के विषय में क्या कहा गया है? अग्नि पूर्वे भी ऋषि भी ईड्यो नूतनई उत स देवा एह वक्षति। जो अग्नि पूर्वे भी ऋषि भी, पूर्व ऋषियों के द्वारा ईड्य स्तुति की जाती थी, जिस अग्नि की, जो अग्नि पूर्व में होने वाले, पूर्व में जो ऋषि हुए हैं अत्रि, अंगीरा इत्यादि, उनके द्वारा स्तुत्य था, और नूतनई उत, और नवीन ऋषियों के द्वारा भी जो स्तुत्य है, जिसकी स्तुति की जाती है। नवीन ऋषियों में कौन है? विश्वामित्र इत्यादि। तो जो अग्नि पूर्व में भृगु, अंगिरा इत्यादि ऋषियों के द्वारा पूज्य था और नवीन ऋषियों के द्वारा भी जिसकी स्तुति की जाती है, वह अग्नि स देवान अह वक्षति, वह अग्नि देवों को यहाँ पर लाए, इस यज्ञ में उन देवताओं को हविष्यान्न ग्रहण करने के लिए लाए। इस प्रकार का अर्थ इस मंत्र से निकलता है। तीसरा मंत्र है अग्निना रईम अश्नवत पोषमेव दिवे दिवे यशसम वीरवत्तम। अग्निना दिवे दिवे पोषमेव यशसम वीरवत्तम रईम अश्नवत। रईम क्या होता है? रईम होता है धन। इस मंत्र में यजमान के विषय में बताते हुए अग्नि की विशेषताओं को बताया गया है कि अग्नि किस प्रकार का है, वो यजमान को क्या-क्या देता है। तो ये मंत्र कहता है अग्नि ना दिवे दिवे पोषमेव यशसम वीरवत्तमम रईम अश्नवत। अग्नि के द्वारा दिवे दिवे प्रतिदिन बढ़ने वाले, यश देने वाले और वीर पुत्रों से युक्त धन को प्राप्त करता है यजमान। ये सब धन की विशेषताएं हैं। कैसा धन? रईम अर्थात धन। रईम अश्नवत अग्नि ना, अग्नि के द्वारा यजमान धन को प्राप्त करता है। और कैसे धन को? जो पोषमेव दिवे दिवे, जो प्रतिदिन बढ़ने वाला है, यशसम यश देने वाला है, और वीरवत्तमम और जो वीर पुत्रों से युक्त है। अर्थात जो यजमान अग्नि की स्तुति करता है, अग्नि को हवि देता है, उसको प्रतिदिन बढ़ने वाला धन प्राप्त होता है, यश प्राप्त होता है और वीर पुत्र भी प्राप्त होते हैं। अगला मंत्र है अग्ने यम यज्ञम अध्वरम विश्वतः परिभूरसि स इद देवेषु गच्छति। कि हे अग्निदेव, यम अध्वरम यज्ञम, जिस अध्वरम का तात्पर्य है हिंसा रहित, जिस हिंसा रहित यज्ञ को विश्वतः परिभूरसी, विश्वतः चारों ओर से परिभूरसी तुम व्याप्त करते हो, चारों तरफ से जिस हिंसा रहित यज्ञ की तुम रक्षा करते हो, जिसको घेरते हो, सा इत एव वह यज्ञ ही इत देवेषु गच्छति, वही वह यज्ञ ही देवों के लिए जाता है। अर्थात ऐसा यज्ञ जो हिंसा रहित है और जिसकी तुम रक्षा करते हो, वही यज्ञ, उस यज्ञ में दी जाने वाली आहुतियां ही देवों तक जाती हैं। अगला जो मंत्र है ये परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से बहुत सारी विशेषताएं अग्नि के विषय में पूछी जाती हैं। तो इसमें अग्नि की विशेषताओं को बताया गया है। अग्नि होता कवि क्रतु सत्यचित्र श्रवस्तमः देवो देवे भी आगमत। इस मंत्र में कहा गया है कि हे अग्नि, तुम होता हो कवि क्रतु। कवि क्रतु का तात्पर्य है अतीत अनागत काल का ज्ञाता, क्रांत प्रज्ञ, जो सभी समय को जानने वाला है, भूत और भविष्य सभी को जानने वाला, इस प्रकार का कवि क्रतु अग्नि। सत्य चित्र श्रवस्तमः, सत्य जो सत्य रूप है, और चित्र श्रवस्तमः जिसकी कीर्ति, जिसकी प्रसिद्धि भिन्न भिन्न रूपों में फैली हुई है, ऐसा वो अग्निदेव देवे भी आगमत, यहाँ पर इस यज्ञ में अन्य देवताओं के साथ आए। इसमें अग्नि देवता को आने का आह्वान किया गया है कि हे अग्निदेव, आप अन्य देवताओं के साथ इस यज्ञ में आइए। और अग्नि की विशेषताएं बताई गई हैं कि वो अग्नि कैसा है, वो होता है, तीन अतीत अनागत काल का ज्ञाता है, कवि क्रतु है, क्रांत प्रज्ञ है, सत्य रूप है और उसकी प्रसिद्धि चारों दिशाओं में फैली हुई है। तो इस प्रकार का अग्निदेव अन्य देवों के साथ यज्ञ में आए। अगला मंत्र है यदंग दाशुषे त्वम अग्ने भद्रम करिष्यसि तवेव एतत् सत्यम अंगिरः। कि हे अंगी, हे अंग, अंगार रूपी अग्निदेव, त्वम दाशुषे भद्रम करिष्यसि, तुम दाशुषे हविषन्य देने वाले यजमान के लिए भद्रम करिष्यसि, कल्याण करोगे, उसका कल्याण करोगे, तव एतत्, वह तुम ही हो, कल्याण करने वाले तुम ही हो, ये सत्य है। अर्थात जो अग्निदेव हैं वो यज्ञ करने वाले यजमान का कल्याण करते हैं, तो उन अग्निदेव की स्तुति की गई है कि ये अंगार देव रूप अग्नि, तुम ही यजमान का कल्याण करोगे, तुम ही उसका कल्याण करने वाले हो, ये ही सत्य है। अगला मंत्र है उपतवाग्ने दिवे दिवे दोषावस्तः धिया वयम नमो भरंत एमसी। कि हे अग्निदेव, हम जो यजमान हैं, हम जो यज्ञ करने वाले हैं, वो प्रतिदिन और रात्रि को अपनी बुद्धि से धिया, वयम धिया अपनी बुद्धि से तुमको नमो भरंत, तुमको नमस्कार करते हुए उप एमसी तुम्हारे समीप आते हैं। अर्थात हम दिन और रात सर्वदा तुमको नमस्कार करते हैं और अपनी बुद्धि से तुम्हारे समीप आते हैं। या दूसरा अर्थ आप इस तरह से भी ले सकते हैं कि हे दोषावस्तः अग्नि, हे दोष को दूर करने वाले, अंधकार को दूर करने वाले अग्निदेव, वयम धिया नमो भरंत, हम अपनी बुद्धि से नमस्कार करते हुए दिवे दिवे प्रतिदिन तब उप एमसी तुम्हारे समीप आते हैं। तो इसमें अग्निदेव को स्तुति की जा रही है, अग्निदेव को ये कहा जा रहा है कि हे अग्निदेव, आप ही हमारा कल्याण करने वाले हैं, यजमान का कल्याण करने वाले हैं, हम आपको प्रतिदिन बुद्धि से नमस्कार करते हैं और हम आपके समीप आ रहे हैं। अगला मंत्र है राजंतम अध्वराणाम गोपाम अमृतस्य दिदीवम वर्धमानम स्वेदमयि।
तो ये भी महत्वपूर्ण है, इसमें विशेषताएं बताई गई हैं अग्नि की। राजंतम अर्थात प्रकाशमान, अध्वराणाम गोपाम, अध्वराणाम क्या है? हिंसा रहित यज्ञों की गोपाम रक्षा करने वाले, ऋतस्य दीदिवम और रित को सत्य को प्रकाशित करने वाले, वर्धमानम स्वेदमे अपने घर में बढ़ने वाले, हे अग्निदेव हम तुम्हारे समीप आते हैं, बुद्धि से नमस्कार करते हुए तुम्हारे समीप पहुंचते हैं। तो ये इसमें अग्नि की विशेषता बता रहे हैं, किस किस प्रकार का अग्नि है। राजंतम प्रकाशमान है, अध्वराणाम गोपाम हिंसा रहित यज्ञ की रक्षा करने वाले हैं, ऋतस्य दीदिवम सत्य को प्रकाशित करने वाले हैं, और स्वेदमे वर्धमानम अपने घर में अग्निकुंड में बढ़ने वाले हैं। इस प्रकार के अग्निदेव को हम नमस्कार करके उनके समीप आ रहे हैं। और अंतिम मंत्र है सह स नः पितेव सूनवे अग्नये सुपायनो भव सचस्वा न स्वस्तये। कि पितेव सूनवे, जिस प्रकार पिता पुत्र के लिए सुनव होता है, सुगम होता है, आसानी से प्राप्त करने योग्य होता है, हे अग्नि नह सुपायनो भव, हमारे लिए सुलभता से प्राप्त करने वाले बनो, हमारे लिए सुगमता से प्राप्त करने वाले हो जाओ। नह स्वस्तई, हमारे कल्याण के लिए सचस्वा, हमारे साथ रहो। तो जिस प्रकार एक पिता अपने पुत्र के लिए शोभन प्राप्ति देने वाला होता है, सुगमता से प्राप्त होने वाला होता है, उसी प्रकार अग्नि से प्रार्थना की गई है कि हे अग्निदेव, आप पिता के समान हमारे लिए सुलभ हो जाओ, सुगम हो जाओ और हमारे कल्याण के लिए, हमारी स्वस्ति के लिए सचस्वा हमारे साथ रहो। तो इस प्रकार से नौ मंत्रों में अग्निदेव की स्तुति की गई है। देखिए, आप अगर बार बार इन छोटे छोटे से ये मंत्र हैं, चौबीस चौबीस वर्णों के मंत्र हैं, अगर आप दो चार बार इन मंत्रों को पढ़ेंगे तो आपको ये मंत्र ही याद हो जाएंगे। बहुत आसान है, कोई मुश्किल भी नहीं है। तो आप इन मंत्रों को अच्छे से पढ़िए, बार बार पढ़िए और इसको पढ़ने से आपको फ़ायदा ये होगा कि इसमें जो विशेषण दिए गए हैं अग्नि के, वो आपको अच्छे से याद होंगे और विशेषण से संबंधित प्रश्न सूक्तों से पूछा जाए, इसकी नब्बे प्रतिशत संभावना होती है। तो आपको विशेषण देवताओं के ज्ञात होने चाहिए। तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त कर रहे हैं। अगले वीडियो में हम अगले सूक्त के विषय में अध्ययन करेंगे। तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए और अपने मित्रों के साथ भी अधिक से अधिक शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।